काउंटी क्रिकेट में साहिन अप्रीदी का आया तोफान, तीन गेंद पर तीन विकेट लेकर इंग्लैन में रचा इतिहास जी हां दोस्तों क्या है पूरी खबर बताएंगे आपको इस वीडियो में आगे लेकिन इससे पहले अगर आप भी है साहिन सा अप्रीदी के फैन तो इस वीडियो को दिल सेक लाइक कर दीजे साथी दोस्तों आपके मुताबिक क्या साहिन सा अप्रीदी दुनिया के सबसे खतरनाक गिंदबाज है या नहीं अपनी राय नीचे कमेंट करकर जरूर बताएं तो चलिए वीडियो को सुरू करते हैं पाकिस्तान के 22 साल के तेज गिंदबाज साहिन अप्रीदी ने कम वक्त में ही अपनी पहचान बना ली है उनकी गिंती आज बहतरीन गिंदबाजों में होती है उन्हें ICC ने भी पिछले साल के प्रदाशन के लिए इस साल की सुरुवात में Man's Cricketer of the Year चुना था साहिन ने हल ही में ऑस्टेलिया के खिलाब घरेलू सिरीज में दमदार गिंदबाजी भी की थी उन्होंने तीन टेस्ट मैचों में 9 और फिर लिमिटेड ओबर सिरीज में कुल 8 विकेट जटके थे इस सिरीज के बाद साहिन अफ्रिदी इंगलाइन में काउंटी क्रिकेट खेल रहे है और वहाँ भी इस पाकिस्तानी गेंगबाज का प्रदशन अब चक सांदार रहा है मिडिल सेक्स के लिए काउंटी डेब्यू में 4 विकेट लेने के बाद साहिन ने काउंटी चेम्पेंशिप में लिसेश्टर सर के खिलाब डिविजन 2 के मैच में 3 विकेट हसिल किये इस दोरान वो एक वक्त हैट्रिक लेने के करिब थे लेकिन इस उपलब्दी को हसिल करने से चूग गए दरसल काउंटी क्रिकेट में मिडिल सेक्स के लिए सिरकत कर रहे अफ्रिदी ने टीम के लिए 500 अबर डाला उन्होंने इस ओबर की पहली गेन पर लिसेश्टर सर के सालामी बलेबाज हसन अजाद को अपने कप्तान के हाथों कैज आउट करवाया अगली ही गेन पर लिसेश्टर सायर के कप्तान कॉलिंग एकरमेन को भी उन्होंने शुन्नी पर बोल्ड कर दिया लिसस्टर सायर को सुरुवाती दो बड़े जटके देने के बाद अपनी दी चेंपियंशिप में अपनी पहली हेट्रीक की दहलीज पर खड़े थे लेकिन वो लुई किमबर को आउट करने से चुग गए साहिन की तुफानी गेंबाजी का वीडियो काउंटी चेंपियंशिप के ओफिसियल ट्वीटर हेंडल से से शेयर किया गया है साहिन भले ही हेट्री गेंट पर किमबर का सिकार नहीं कर पाये थे लेकिन उन्होंने नववे उवर की आखरी गेंट पर इस बल्लेबाज को पैविलियन की रा दिखा दी इससे पहले गले मोर्गन के खिलाब अपनी डेब्यू मेच में भी साहिन अप्रीदी हेट्टिक लेने से चुक गए थे तब उन्होंने गले मोर्गन के पहली पारी के आठवे ओबर की चौथी और पांच्वी गेंट पर मारनस लबुसेन और नार्थीस्ट को अपना सिकार बनाया था लेकिन वो आखरी गेंट पर किनन काल्सन को आउट नहीं कर पाए हाला कि इस मुकाबले में गले मोर्गन को पारी और 82 रनों से हराया था तो दोस्तों आपको हमारे वीडियो अच्छा लगा हो तो ज़्यादा स्यादा लोगों तक सेयर कीजे साथी क्रिकेट के मैदान से जुड़ी ऐसी ही और खबरे पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूले अपना बहु मुल्य समय देने के लिए धन्यवाद